हेलो दोस्तो बहुत स्वाकत आपका हमारे चैनल पर आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ एसक्यूलस होमियोपैथिक मेडिसिन के बारे में दोस्तो ये दवा सबसे पर्मुगरूप से कौंश्टी पेसन और उससे जुड़ी वी समस्या पाइल्स में डॉक्टर दौरा प्रस्क्राइब की जाती है तो ये दोस्तो जानते है एसक्यूलस होमियोपैथिक मेडिसिन किन किन समस्याओं में काम करती है और साथ ही जानेंगे इसकी डोज के बारे में दोस्तो आज कल की भागदोड़ परी लाइप स्टाइल में कब्ज और पाइल्स की समस्या अधिक तक लोगों में देखी जाती है तो ये दवा कब्ज को दूर करके पाइल्स में खुझली, दरज, जलन और ब्लीडिंग को कम करती है दोस्तो अगर बावा सिर्ष रुगाती दौर में है यानि की फ़र्ष इस्टेज में है तो ओमिडिंग मेडिसिन लेने से बिलकुल क्योर भी हो सकती है और अगर बावा सिर्ष पुरानी है तो फिर ओमिडिक दवाउं से उसमें आराम आता है जैसे कि सूजन कम होती है और मस्व का आकार भी छोटा होता है तो दोस्तो ये दवा बवासिर के कार्ण होने वाले कमर दरद में भी रहत देती है तो ही दोस्तो अब बात कर लेते हैं एस्किलर सॉमियोपेथिक मेडिसिन की डोज के बारे में दोस्तो इस दवा को दस दस बून डॉक्टर दिन में तीन बार लेने की सला देते हैं आपको एक बार में आदा कप पानी के साथ दस बून दवा को मिला करके लेना है जैसे ही आप इस दवा को लेना शुरू करते है तो आपको तीम दिन में ही इसका असर दिखना शुरू हो जाता है वैसे दोस्तों हमियोपेथिक मेडिसन को हमेशा आपको डॉक्टर की सला से लेना चाहिए और अगर बावासिर बहुती खराब कंडिशन में है ज्यादा ब्लीडिंग हो रही है इन्फेक्शन है तो फिर आपको सर्जन से मिलकर के सला लेनी चाहिए तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि आपको अमारे दोरह दिखे जानकारी अच्छी लगी होगी जुड़े रहने के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेडिसिन सम्मंदी और स्वास्ते सम्मंदी जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें